इसे में क्या करना चाहिए? मुश्किल विश्यों से कैसे निपते? Students के लिए आयोजित कारिक्रम परीक्षा पे चर्चा में PM मोधी देश भर के छात्रों से सालाना जुडते हैं, उन्हें मोटिवेट करते हैं उन्हीं चर्चाओं से हम ले आए हैं कुछ special tips हमारे exam warriors के लिए हर subject समान रूप से आसान या कठिन नहीं होता ज्यादातर विद्यार्थी अपने मन पसंद subjects को पहले पढ़ना पसंद करते हैं लेकिन कठिन सबजेक्ट से डील करने का मोधी जी एक अलग formula बताते हैं आप लोग अकेले नहीं हैं जिनको इस थित्री का सामना करना पढ़ता हो हकीकत तो यह है कि दुनिया में एग भी इंसान ऐसा नहीं मिलेगा जिसके उपर ये बात लागू नहीं होती हो मान लिजिए आपके पास बहुत ही बढ़िया पांचे शर्ट है लेकिन आपने देखा होगा एक या दो शर्ट आपको इतने पसंद आते होंगे बार बार पहंते हैं इसको बार बार तो माबाब भी इन चीजों के लिए के गुशा करते हैं कि कितनी बार इसको पहनोगे अभी दो दिन पहले तो पहना था पसंद ना पसंद मनुश्य का स्वभाव है और कभी-कभी पसंद के साथ लगाओ भी हो जाता है और इसमें डर की दुविधा की क्या बात है कि हमने डरना चाहिए दरसल होता क्या है जब आपको कुछ चीजें जादा अच्छी लगने लगती हैं तो उनके साथ आप बहुत कमफर्ट हो जाते हैं बहुत कमफ़टबल लगता है सहज हो जाते हैं लेकिन जिन चीजों के साथ आप सहज नहीं होते हैं, उनके तनाव में आपकी असी प्रतिशन एनर्जी आप उसी में लगा देते हैं, और इसलिए टूडेंट से मैं यही कहूंगा, कि आपको अपनी एनर्जी को इक्वली डिस्ट्रिबूट करना चाहिए, सभी विशों में बराबर बराबर, आपके पास पढ़ाई के लिए दो गंटे हैं, तो उन गंटों में हर सब्जेक को समान भाव से पढ़िए, अपने समय को इक्वल डिस्ट्रिबूट करिए, साथियों, आपने देखा होगा, टीचर्स, माता पीता, हमें सिखाते हैं, कि जो सरल है, वो पहले करें, यह आम तोर पर यह कहा जाता है, और एक्जाम में तो खास तोर पर बार-बार कहा जाता है, जो सराल उसको पहले करो भई, जब टाइम बचेगा, तब वो कठीन है, उसको हाथ लगाना, लेकिन पढ़ाई को लेकर, मैं समझता हूँ, यह सला आवशक नहीं है, और उप्योग भी नहीं है, मैं जरा इस चीज को अलग नजेरिय से देखता हूँ, मैं कहता हूँ, जब कि पढ़ाई की बात हो, तो कठीन जो है, उसको पहले लिजा, आपका माइन फ्रेश है, आप खुद फ्रेश है, उसको एटेन करने का प्रयास की थी, जब कठीन को एटेन करेंगे, तो सरल तो और भी आसान हो जाए मैं अपना अनुफा बताता हूँ, जब मैं मुख्य मंतरी था, प्रिदान मंतरी बना, तो मुझे भी बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है, बहुत कुछ सीखना पड़ता है, बहुत हो सीखना पड़ता है, चीजों को समयना पड़ता है, तो मैं क्या करता था, जो मुश्किल बाते होती हैं जिसके बने ट्रोडे गंबीर होते हैं। मैं मेरे सूबह जो शुरू करता हूं तो कठिन चीजों से शुरू करना पपसंद करता हूं। मुष्किल से मुष्किल चीज już मेरे अपिसवर मेरे सामने लिए करका आता हैं। वो और उनको मालू है दिन धर की थकान के बाद रात देर हो जाती है तो चलो भाई अब उनको मैं ज्यादा दिमाग खपाने के जरूत नहीं हो कि गल्ती होने का कारण नहीं है तो उन चीजों को मैं देर रात तक खीच लेता हूं लेकिन सुबह जब उड़ता हूं तो फिर कठीन से ही मुकाबला कर निकल पड़ता हूं दोस्ते एक और बात हमें अपने आप से सिखनी चाहिए आप देखिए जो लोग जीवन में बहुत सफल हैं वो हर विशय में पारंगत नहीं होते हैं लेकिन किसी एक विशय पर किसी एक सब्जेक्ट पर उनकी पकड़ जबरदस्त होती है अब जैसे य लता मंगेश्खर जी की पूरे दुनिया में नाम है हिंदुस्तान के हर जुबां पर नाम है लेकिन अगर कोई जाल करके उनको कहें गायद हमारे क्लास में आईए और जोगरों भी पढ़ाईए हो सकता है उन्हों भी पढ़ा पाए पढ़ा भी पाए मैंने किया अंता हो प एक विशय पर जिस प्रकारते हमना जीवन खपा दिया है आज वो हर एक के लिए प्रेणा का कारण बन गई है और इसलिए आपको बले कुछ सब्जेक्ट मुश्किल लगते हो यह कोई आपके जीवन में कोई कमी नहीं है आप बस यह धान रखिए कि मुश्किल लगने वाल वही टीचर्स के लिए मेरी सला यह है वो विध्यार्थियों से उनको टाइम मेनेजमेंट के सबंद में उसके तौं तरी के सबंद में सिलेबस के भार जाकर के भी कभी उनसे बाते करें उनसे चर्चा करें उनको गाइड करें विध्यार्थियों को टोकने के बजाए उन्ह गाइड करें तोकना रोकना उसका प्रभाव मन पे और ज्यादा नेगेटिव फैलता है प्रोच्छाहित करने से वो कॉंसेंट्रेटर ताकत के रूप में कनवर्ट हो जाता है कुछ बातें क्लास में सार्वजणिक तोर पर जरूर कहें ताकि सब का प्रबोधन होगा लेकिन बहुत सी बातें ऐसी होती है जब किसी एक बच्चो को बुला करके चलते चलते फ़ड़ा सर पे हाथ रख करके बहुत ही प्यार से कहें कि देबटे देखो भया तुम इतने बढ़िया करते हो जर देखो इसको जर तोड़ा यह कर लीजिए देखिए तुमारे बहुत बड़ी ताकत है आप देखिए यह बहुत काम आएगा बहुत काम आएगा एक काम करिए आपके जीवन में ऐसी कौन सी बाते थी जो कभी आपको बहुत कठीन लगती थी और आज आप उसको बड़ी सहस्ता से कर पा रहें और एक एसे कुछ कामों के लिस्ट बनाएगे जैसे साइकल चलाना कभी आपको पढ़ा होगा लेकिन अब वही काम आप सरूता से करते लेते होंगे कभी तैरने की बात आई होगी बहुत डर लगा होगा उतरने से भी डर लगा होगा लेकिन आप अच्छे तरा आज तैरना सिख गए होंगे वह जो कठीन था उसको आपने कनवर कर दिया आपके जीवन में सेंकड़ों चीज़े होगी अगर आप ये याद करके जरा किसी कागज पर लिख लेंगे तो कभी आपको किसी को भी मुझसे भी कठीन वाला सवाल पूछना ही नहीं पड़ेगा क्योंकि कभी कोई चीज़ आपको कठीन लगेगी ही नहीं हर बच्चे में अलग-अलग शमताएं होती हैं और सोचने का एक अनूठा तरीका होता है इसलिए कुछ विशय डिफिकल्ट और बोरिंग तो कुछ सिंपल और इंट्रिस्टिंग लगते हैं मोदी जी की ट्रिक ट्राइ करें और अपनी एनजी लेवल्स के हाई टाइम में ऐसे टॉपिक्स को स्टडी करें जो आपको बोरिंग या डिफिकल्ट लगते हैं बहुत ही बढ़िया तरीका है जीवन को देखने का कठिन को सरल में कनवर्ट करने का जो मुश्किल लगे उससे भागना नहीं है और जो सरल लगे सिर्फ उसी के पीछे भागना नहीं है उसके पीछे की सीख को अपनाना है हर विशे को मुश्किल से आसान बनाना है तो बच्चा पाती किसी भी सब्जेक्ट को डिफिकल्ट बोलने से पहले मोदी जी के दिये गए मंत्र और टिप्स को आप जरूर आजमाएं